खाने के बारे में एक बात बताऊं, मैं फूडी हूँ मुझे खाने से प्यार है तो शूटिंग के दौरान तो हाँ मैं अवोई करती हूँ पर जब मैं ब्रेक पर होती हूँ तब हाँ मैं खूब खाती हूँ लेकिन मुझे जानवरों से भी प्यार है तो इसलिए आप उन्हें खा लेती हैं जब मैं कोई ऐसी घटना देखती हूँ नहीं लोग बोलते हैं मुझे खाने से प्यार है और आपको जानवरों से प्यार है इसलिए आप उन्हें खाने में डाल देती हैं नहीं मैंने कई बार कोशिश की है मतलब ओके मुझे नौनविच खाना छोड़ना है मैंने ये कोशिश भी की है तो एक हफ़ते या दस तिन तक नौनविच से दूर रही पर जैसे मैं किसी को नौनविच खाते देखती हूँ मेरा मन कहता है ऐसा है अगले महीने से मैं क्या आप अपने पालतू जानौरों को कब खाने वाली है लोग यही कहते है वैसे मैंने लोगों को चिकन और बाकी जानौरों से बड़े अच्छे से बात करते देखा है और अगले ही हफते बो उन्हें खा लेते हैं आप वेजिटेरिन है या नौन वेजिटेरिन? आज ये बताने के लिए परियाप दस्तावेज मौझूद हैं कि पौधे भी किसी भी दूसरे प्राणी की तरह ही समवेदंशील होते हैं तो चाहे आप एक पौधा खाएं या एक जानवर या कुछ भी खाएं ये फिर भी हिंसा ही है बस फर्क ये है कि पौधे चिलाते नहीं है वो चिलाते हैं पर आपको फर्क नहीं पड़ता बस ये दिखाने के लिए पर्याब सबूत मौझूद हैं कि वो चिलाते हैं इसे इस तरह रिकॉर्ड किया गया है कि अगर मालीजे एक जानवर आता है ये पेड़ों के बीछ होता है, मालीजे कहीं हजार या दस हजार पेड़ हैं मालीजे एक हाथी आता है और पेड़ की पत्यों को खाने लगता है तुरंत वो पेड़ अपनी प्रजाती के सभी पेड़ों को ये संदेश भेज देगा कि उसे खाया जा रहा है पता नहीं वो हाथी को पैचाने गया या नहीं पर वो बता देगा कि उसे खाया जा रहा है और मिंटों में अगर वो हाथी दूसरे पेड़ों के पास गया तो सारे पेड़ अपने पत्तों में कुछ मात्रा में जहरीला पदार्थ पैदा कर लेंगे जब हाती उसे खाने की कोशिश करेगा तब उसे उसका स्वात कड़वा लगेगा और वो जहरीला होगा तो उसे नहीं चुएगा तो उनमें आपस में इतनी ज़ादा समवेदन शेलता होती है तो चाहे आप कोई भल या सबजी दोड़ें या कोई जानवर को काट कर खालें ये सब कुरूरता ही है बस इतना है कि हमें इसे थोड़ी समवेदन शेलता के साथ करना होगा सिर्फ उतना जितना ज़रूरी हो आपको ये फूडी होने का खयाल छोड़ देना चाहिए हम सब खाना खाते हैं खाना खाना चाहिए वरना ये अपने साथ कुरूरता होगी पर खाने के साथ पहचान बना लेना ये ठीक नहीं है क्योंकि उसका मतलब है तब हम सिर्फ अपना पोशन नहीं कर रहे होंगे बलकि उसी में डूब जाएंगे हमें अपना पोशन करने का अधिकार है एक जीव के रूप में हमें अपना पोशन करने का अधिकार है क्योंकि दुनिया में भोजन का चक्र ही ऐसा है लेकिन हमें ये अधिकार नहीं है कि हम निर्दई होकर take another life just for pleasure सिर्फ मज़े के लिए किसी को मार डालें, हमें ऐसा करने का कोई हक नहीं है, हमें इस जीवन को पोशित करने का पूरा हक है, पर हमें दूसरे जीव को मारने का मज़ा लेने का कोई हक नहीं है, तो खुद को फूडी मत कहिए, यूँकि भोजन को कभी आपके पहचान नहीं ब झाल झाल